हेलो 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 हैंस कैसाब सभी आई होप आप सी भहत अच्छी होंगे और वेलकम बैक टू माई चैनल सब आज बीग बॉस में आये हैं सूपरिस्टार रनवीर सिंग और सारा अली खान एंड रोहित सेटी और बहुत जबर्दस्त मजे आये हैं और रोहित सेटी जब से खत्र से पिछली बार भी आये थे तो वह जरूर आते हैं वहीं पर सारा दुवारा से आई हैं विग बॉस के घर में महमान बन के वहीं पर रनवीर सिंग आये हैं ओवर और पहली बार आये हैं वह बिग बॉस के घर में जितने भी सीजन से बारा हो चुके हैं उसमें से भी पहली पहली बार आये हैं तो जम कर बस्ती हुई है विकॉस आप सबी जानते हो रनवीर को किस तरीके से ठीट करते हैं कहीं भी जाते हैं तो मुझे रनवीर की सबसे अच्छी एक यह चीद बहुत जादा बैस रखती है विकॉस बहुत है उनके अंदर ना एक ऐसा है कि जैसे मेगनेट नी होता है इनसान खिचा चला जाता है उनके उनको देख के उनके बोलने की तरीके उनके चाल ढाल उनके एक्सफेशन उनकी कॉमेडी इस तरीके से ना मलब इनसान खिचा चला जाता उनकी तरह तो ब्रनवीर इस तरीके से दिल जीते हैं जनता का ओमाइगार जो तरीके से वह जाते हैं उस माहौल में एकदम की वह दिये नहीं देखते कि मैं किस तरीके से ट्रीट कर रहा हूं अपने आपको या लोग मुझे किस नजरीय से देखेंगे ऑ किसी नो वह अपनी परफोर्मेंश पर आपने जो जिस दिल जो में क्या बता हूं दो दिलकस अंदाज और एकदम खुला विहावार जो टाइब की जुबंदे गर में भी जादा कुछ दिखाया नहीं है वाकी का तो हम कल कंट्यूनु करेंगे उनके साथ में घर पे सरफ सारा की जो टीम बनी बॉइस-बॉइस की और रनवीर की जो टीम बनी गल्स-गल्स की पूरी जहां पर रोईस सेटी ने उनको एक-एक डांस करने के लिए एक-एक Difficult के साइंडी जिसमें addressed जो सल्माण जो में अले मतलब करेंगे 7 इस बत्लक नहीं से चॉलनि करेंगे साथ में रनवीर रनवीर की क्या performance रहती है क्या उनके जो जाभीस बनी है कितना जॉंबिस अपना दिखा पाई लाकिस तो देखते हैं बेसिकली आप सभी समझत क्यों अगर वाले अपना फ़र कोई अपने आपको फर्स नंबर पर देखता है फर्स नंबर की रैंकिंग पर देखता है लेकिन पता है इन घरवालों में ऐसा नहीं है यहां पर इनका है एक जैसे की सलमान जी ने भी बहुत बोली इनका क्या है कि ज चौथी नंबर पर देखते हो तो जाकर चौथी नंबर पर खड़ी हो जाएंगी अपने अपको डिफाइन नहीं करते हैं अपने लिए लड़ते ही नहीं हैं यह और सथ यह बिपोस्पारा की खासियत भी रही है इन लोगों में कि यह महांता वाले लोग कुछ जादा ही आ पर खड़ी तो के बीक के लिए मैं अगर बूलो तो के भी मुझे आपके ना की फिप्त नंबर पर दिखते हैं मेरे साथ से मैं उनको फिप्त नंबर पर देखती हूं महीं पर ही देखो बहुत सारी बात हुई ओबर ओल और जो रजल्ट निकल कर आया लास में ही रजल्ट पर आया कि जो फर्स रैंकिंग पर गए वो गुदीपक गए सेकंड पर स्री गए थर्ट पर रो मिल गए फॉर्थ पर सूमी गई फिप्त पर सुर्भी गई शिक्स पर के भी गए और सैबंध पर दीपिका नाट पासिबल पिकॉस मुझे नहीं लगता कि दीपिका की रैंक कृलिटी होना इसी अनुए जोना केका करने हैं आपक्स अनुए लेकिन अगर चाहिëहां हैं हr वहां सुन नाट आटे की दरहा वकर ब्हुस बारत लेकिन जैसे ही अपने ताओ ज्हाओ कि छल ऱड़ाइयें या वह वहू क्या एक्टिंग की वागरा वगर कुछ भी ठाच है लेकिन श्री की वज़ए से ही कहीना की सो में टीर पी वाला एक टीर भी जैसी एक वर्ट आए तो मेरे साब से श्री तो पहले ही डिजर्ब करने चाहिए तो नमबर बन पर सिरी सेकंड नमबर में डीपी काजी को अब नबर मेरे साब से दीपक होने चाहिए विकाज दीपक कहीं डिजर्व करते हैं विकाज जिसरी से जो एंटर्टेमिंट का फैक्ट है या उनमें एक क्वालिटी है उसमें बिनर विकाजिटी दिखती है और यह तीन जो बंदे हैं ना यह तगड़े यह तो इसलिए नमपर फे देखे हैं तो मैं सुर्वि को देख्ती हू क्यों कि आने के बाद में भी जिस्तिकरिकि उनकी बायड काड़ एंट्री हुई एक अलगी ही लेबल हो कि बीग बॉस का जिसे लडडाए ठकड़ और इधर इधर रन नीती उधर रन नीती प्लाणी प्लाटिंग वगरा वगरा तो मेरे साथ से सुर्वी को फोर्थ नमबर पर होना चाहिए फिप्ट नमबर पर मैं के भी को सिले देखती हूँ क्योंकि अगर वो महानता वाला टैग लेकर नहीं घूमते तो कहीना कहीं वो भी सक्सेस ह वो सकते थे विग बॉस के हाउस में लेकिन उनके महानता की चकर में वो महानता उनको लेडू भी और मैं उनको फिप्ट नमबर पर देखती हूँ रोविल को मैं से नमबर पर इसलिए क्योंकि वह पहले भी कुछ नहीं कर रहे थे सिर्फ उन्होंने मांस्टर प्लाइन किय उन्होंने एक हैपी किलब गुरूप बनाया जो भी रहा नहीं बाद में और कहीं ना कहीं वह जूटे भी है पल्डू भी है और जब बिग बॉस की शो में हो तो आप उसकी कदर नहीं कर रहे तो बिसिकली यह आपके लिए डिजर्वी नहीं है चाब वह सो कैसा भी है अग मुझे नहीं लगता तो मेरे साफ से सिट्स पे रोमिल होने चाहिए और सेवन पे अगर मैं देखूं तो सौमी होनी चाहिए तो सौमी का हमने इतना पॉइंट व्यू मैंने भी नहीं देखा है वह मुझे मुझे ओगर पूरे टाइम सिर्फ यही कहते हैं सुनाई पड़ी ह करका मैं तो तमीज से बात कीजिए तो तमीज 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 यह ही मुझे ऑर अगल पॉपर 7 पर कॉपर 2 तो मुझे देखूं उसके बाद में सलमान उससे पहले ही रोमिल ने जैसे अपने आपको थर्ड नमबर पे देखा तो रोमिल को भी भाप लग गई यार मैं थर्ड नमबर पे डिजर्व नहीं करता हूं कहीना कि मनी मन में लेकिन जब वो उनको मिल रही है तो वो क्यों छोड़ेंगे जैसे दीप चोड़ों की तरह तो वहसं तरह हैं तो पूर्वर भी हैं बहुत अच्छे तरिकी से बात करते हैं पर इस बहुत है नहीं बहुत है घृत को चीशी का उनक है तो नहीं उसुर्भी और करन ने आस बात कि दीपिका और शीरी के लिए जा पर शीरी बढ़ी ही गोख से सुने तो मुझे बहुत पनी नहीं लगा जैसे तरीका से श्री सुन रहे थे चुपचाओं उनकी बात है तक चोरों की तरह तो सुर्वी ने बात की करन से कि दीपिका जी का जो पॉइंट अब व्यू है वो किलियर नहीं होता है वो स्टेंड नहीं लेती है अपने लिए वो गलत च पर बात करती है वो इस सो में रहना और जीतना भी लेकिन वह कहिना कहीं बहुत सारी चीज़ों के वज़े से उनके टास वगयरा में इनकी कम ही रही है तो उसकी बज़े से मिरे को ऐसा लगता है कि दीपिका जी कहिना कहीं मलब की बिखरी है घर के अंदर और मुझे इनी च set ही है वह अच्छी नगती है वह इनके पर पर है उन्हों ने की सच लिए किस ने किया क्या और और वही ड्रामा किया है घर के अंदर और शीक्तिक कोड़ूफतिंग को सब्सक्स व्धूब着 सब्सक्राइब को रहते हैं कि मेरे को यह फेक बोलते हैं यह और शिरी जिस सारी से भार यहां पर नहीं है वह खुद ब्लेन बनाने की कोसिस कर रही है मतलब कि वह कहते हैं कि मैं को容易 hero hero नहीं हूँ मैं अपने आपको blend के रूप में देखता हूँ तो वह सब सब इनकी इसके बाद चैपटों venus लूब कोशी में अड़ों सबसे पहले जो बात की हुखी करन से उनके करन के क्पड़ों औल लिए करन के हुख लिए करन के लिए लिए लेका भबात की लए किरना न स्थालियों के लिए कि आपको डीपिका जी 7 नमबर पर कैसे लगती है और क्यों लगती है महीपर ही अगर मैं घर के तरीके में देखू तो वो टास्क्त बहुत कम करती है और उन्हें अपना एक ही दोस्त बना रखा है बाकी के घर में उनके कोई दोस्त नहीं है मैं लगा किसी से अच्छी बॉंडिंग नहीं है तो वहीं पर ही देखो इन सारी चीजों में अगर देखें तो दीपक कही ना कहीं स्यूसे रोटर किया और उनके साथ में जो हंदये सबस्केर से बाब समय करें दो एक बार बार बहुत का देखेंगे हैं só Leo सांडिया में इसे तब वो उनको बात करते हुआ बहूंत इस दूसरे लोग ना सुने तो इन लोगों के स्थी किड़ाई है कि हमने वह बात क्यों नहीं सुनी और इन्हों ने वह देखी नहीं है लेकर हमने वह चीट देखिए कि दिपिका ने अपना पॉइंट रखा है जहां वह गलत होते हैं उन्होंने गलत के लिए उनको बोला है अच्छे के लिए भी बोला है तो डेफिनेटली मुझे दीपिकाजी इस चीज़ में बिल्कुल भी गलत नहीं लगती है वह बहुत ही साही जा रही है अपने तरीके से उके उसके बाद में जब दीपक जिस तरीके से बात बोले और जिस तरीके से उनको सैवन नंबर पर देखे यह कोई रीजन नहीं होता किसी को सैवन नंबर पर देखने का वही पर ही सलमा जी ने बहुत ही सही बात बुली कि यह लोग आपको घर से बाहर देखना चाते हैं देखती हूं और डेफिनेटली बूला उन्होंने सौमी सेवन नंबर पर डिजब करती है मैं को ऐसा लगता है कि पूछा गया कि आप दीपक को फर्स नंबर पर क्यों नहीं देखना चाहती हो तो जहां पर उन्होंने सौमी सुर्वी ने बोला कि मुझे दीपक का ऐसा लगता है कि वह बहुत ही ज्यादा मोस्ट इरेटेटिंग परसन है जिसकी बैज़े से वह डिजब नहीं करते तो माइक गॉर्ड मतलब सीरिसली जो मोस्ट इरेटेटिंग सबसे ज्यादा जो है वह सुर्वी रही है घर के अ अच्याय गफिता तक बंद कर देते हैं जैसे से ली नहीं जैसे पहले को सब्सक्राइब है सजब्सक्राइब को संब्सक्राइब. वही पर ये उनसे पूचा कि सौमी को आप फोर्थ नमबर पर कैसे देखती हूं सुरवी मुझे आप ये बताओ तो जहां पर सौमी ने कहा कि मुझे सौमी जैसे फीडबेक आया है तो रोमिल और दिपिका से जादा मुझे सौमी डिजर्बिंग लगती है इस गेम के अंदर फोर्थ नमबर के लिए तो वहीं पर ही देखो मेरा देखा जाए तो डिपिका जी के लिए में बहुत सारे कॉंप्लिमेंट आये हैं और सौमी का अच्छा है नेचर ठीक है उसका लेकिन उनकी कई हरकते ऐसी हैं बीच में बोलना बहुत अजीब से बतरे से बोलना मुझे थोड़ा सौमी थोड़ा तो दीपिका के लिए उनसे पूछा गया कि आपने दीपिका जी को सेवन नमबर पर किस वेस्पे देखा है पहले तो आप हमें यह समझाए तो उस बेस पर नहीं कहा कि वहीं टास्परफॉर्म नहीं करती हैं स्टैंड नहीं लेती हैं किसी भी चीज के लिए और जो भार से लिए भी फीड़बेक आया है उसमें दीपिका जी को कोई अपरी सेट नहीं किया गया सोमी को जादा किया गया है तो वह वगयर वगयर वाली सारी चीजह उन्होंने बोली फिर इसके बात में घरवालों से रैंकिंग के लिए दुवारा से रैंकिंग हुई सलमान जी के साम नमर पर ही नाम लेते हैं दीपिका जी मैं दीपिका जी को सेबन नमर पर देखती हूं पूछा गया क्यूंकि अगर घर के अंदर तो बहुत अच्छी केरिंग है अपना पॉइंट रखती है और बहुत ऐसी चीजह है जहां पर उनको बोलना चाहिए तो बोलती भी है तो अंदी लंबी चलांग लगा कर कूदना उस चीज में हाओ कैसे कर लेती हो सुचो तुमने भी एक गंटे पहले क्या किया है ऐसे लोग कहां डिजर्ब करते हैं यार बिक बॉस को जीतना उके उसके बाद में के बी से पूछा गया जा के बीनो सुर्भी का नाम लिया कि मैं स सिरी और सिरी से पूछा तो यह वह एकदम जिक जैक वाला था एक उसके बाद में जब रैंकिंग होई तो जैसे ही फिर सलमान जी ने सुर्भी से पूछा कि सुर्भी इतली लंबी चलांग आप कैसे लगा लेती हो आप अभी कुछ देर पहले जहां पर दिपिका जी को 7 न पर हिंदी के टीचर बन जाती हैं तो सीधा उन्होंने बोला कि पहले तो फर्स्ट नमर में मैं अपने आपको खुद को बेजेता देखती हूं लेकिन अगर मैं बेजेता नहीं बनती हूं तो मैं दिपिका जी को मैं बानती हूं और वो इस सो को जीतना चाहिए ऐसा मैं बना लेती हैं तो डेफिनेटली सिरी के साथ में भी उनका अच्छा बन होई जाएगा डेफिनेटली तो सोचने वाली बात है मही पर ही के वी रोमिल सोमी एंड रोमिल से पूछा गया आज उस टास्के बारे में जो बिग बॉस फायर जो स्टेशन वाला टास्क वाता जिस खेल लगें लगेंगेंगेंटली ऌर्त धीता वी प खेल्ट मफ्यास कर दावेज के अंदर जाना जाना ही चाहिए लेकिन बीग बॉस इस तरीके से खेलेंगेंगेएब्म अग्याय की हमारी इस साथियों लेकर आ रहे थे आगदा हैं अगर दो जने सीट पर बैठें और दोनों की फिलोटो आती है तो अबिसली वह सब अपना अपना बचाने की कुछिस करेंगे तो डेफिनेटली इसी बात है तो पहिना कहीं दीपा को समझ में आ गई थी तो उनसा पूछा गया कि आपकी इतनी श्रॉंग पिर प्लानिंग थी और इस चीज के बा कि वाली बात हुए वही पर ही उन्होंने फिर उनसे पूछा गया जो दाविदारी का टास्थ हुआ था टेलिफॉन के लिए जो नौ मिनिट जो ज्यादा बैठे थी दीपाक उसके लिए बात हुई जहां दीपक ने उनके लिए उनके उनके उपर बहुत सुंदर सा गाना बना दिया नौमिनिट के उपर दीपक में टैलेंट तो यार कोट-कोट के भड़ा बड़ा बंदे में एक बहुत बोलो तो क्योंकि ना वहां कि ऐसे लिरिक्स बनाना और उसको फिर एक सरगम में एक टून में एक साउंड में लेकर आना बहुत ही एक टैलेंट वाली बात ह क्योंकि भी बॉस की घर में ना पैन है ना पैनला है कुछ भी नहीं है मनी मन के अंदर मनी मन के अंदर अपने तारों को जोड़ना उस सरगम को जोड़ना उन लिरिक्स को जोड़ना बहुत बड़ी बात होती है और ौमिनेट के ऊपर 30 उनों खुबसरद गाना मनाया अ को तो बहुती सुंदर अगाना था वो मिलेंगे महीपर ही सुमी से पूछा गया आज लैंकिंग अपने ही friend के बीच में तो वैसे तो सोमी ने कहा गिए ना friend के बीच में कोई ranking नहीं होती है दोस्त होते हैं लेकिन अगर मैं फिर भी देखूं अगर इस तरीके से तो मेरे साबसे first number पर शुर्वी है विकाज रोमिल को वो बहुत ज़्यादा priority देती है और वो उनकी best friend है और भार भी रहेंगी अभी थोड़ी से condition सैसी हो गई जब वो आए थी कि वो गलत वे में जा रहे हैं उनकी जो relation है इसकी बज़े से वो दूर-दूर हो गए हैं लेकिन भार ये काफी अच्छे best friend रहेंग सब्सक्राइब कर दी मरम मत अच्छे से बात परदावा दिये उनके जापर वो इमोशन होगी कि में वह तूर-चरू में भी जीतने के बाद में भी मुझे बिलिंद की कुर्सी पर बैठना पड़ रहे हैं शिट वहीं पर ही आज आया FFA scholar of the week का कॉल जाता है इससे के लिए यहां से उन्होंने कोशन पूछा कि रेडियो टास्क में बोल रहे थे कि यूर एक्टर अगर यही चीज आपको कोई बार बार बोले कि यूर किर्केटर तो आपको कितना इरेटेट होगा सिरी तो सिरी ने बोला कि यार ऐसा नहीं है मैं बोलता हूँ लेकिन मैंने एक्टिंग भार की भार की वे में कोई एक्टिंग के लिए नहीं बोल रहा है मैं घर के अंदर जो यह एक्टिंग कर रहा है मैं उसके लिए बोल रहा हूं क्योंकि यह एक मुखवटा पहिन कर बैठा है अच्छा बनने की कोसिस कर रहा है जहां पर यह बोल रहा था कि म मैं तो नहीं पता इनकी बुखोटों की बीचे क्या है जो केमरे पर दिख रहा है वो ही हम देख सकते हैं बाकी का तो हम भी नहीं जान सकते हैं मही पर ही देखो उसके बाद में जब यह सब बाते हो गई डेफिनेटली एक टाइम ऐसा आया था कि सलमांची को भी बहुत को सारे थे यार इन लोगों के छगड़े कब कब पिंड छूटेगा मेरा ऐसा मानू रहा था यह मैं तो सो जाओं या गद्दा लाके और चदर लाके देदे मैं सो जाता हूं यहांते मही पर ही कल सरी मही पर ही रोमिल और सुर्भी ने आज बात की रोम अगर भार भी हम एक दूसरे के साथ जरूर मिलेंगे तो मुझे माफ कर देना सीज के लिए या सुर भी नहीं बोला मैंने भी आपको बहुत अच्छा सा बहुत जोट गया वही पर ही कल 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 आज तो कोई वेगर नहीं हुआ है घर से और कल बिलकुल वेगर हो जाएगा और कौन होगा बड़ा इंट्रेस्टिंग रखा है वो फिरने वाला टाइमिंग वाली मसीन की तरह तो देखते हैं कौन कौन गर से वेगर हो जाएगा मेरे साब से तो दीपक सेब हो गई है और देखते हैं कौन चला जाएगा बहुत ही शौकिंग सा मुझे लग रहा है और नेक्स्ट जो वीकेंड का वारें संडे पे फाइनल हो जाएगा और देखते हैं कौन जीतने बाला है विगवास वारा बहुती बेचैनी बनी हुई है और मैं भी आप लोगों के साथ में जुड़ी हुई हूँ और इसके बाद में क्या होगा वो देखिए सोचिंगे जुड़ने की पीकॉज ऐसे इतना कनेक्ट जुड़ चुका है तो यह कनेक्ट इतनी जल्दी टूट नहीं सकता और मैं तोड़ना भी नहीं चाती हूं इस कनेक्ट को तो अभी के लिए तो मुझे बिदा लेनी पड़ेगी क्योंकि अभी जाओंगी तो बलाओंगी और प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूले गंटी रवा दो जिससे आपको न्यू अपडेट्स रोज मिलती रहें और अभी के लिए बाए